हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का online study academy में, जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं रोजगार और निर्माण पत्रिका का। आज के वीडियो में हम कवर करेंगे 20 से लेकर 26 नवंबर 2023 का एडिशन। देखेंगे इस हफ्ते क्या कुछ इंपॉर्टेंट रहा है, चर्चा में कौन रहे हैं और करंट अफेयर भी हैं। इसके अलावा काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट MCQ भी हैं, उन्हें भी कवर करेंगे। तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा और पसंद आए तो लाइक करिएगा। तो सबसे पहले यहाँ शुरुआत करेंगे कुछ महत्वपूर्ण दिवस से। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस जो कि 20 नवंबर को मनाया जाता है। अब यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। भारत में जो चिल्ड्रंस डे है यानी बाल दिवस है, ये कब मनाया जाता है? फोर्टीन्थ नवंबर को। लेकिन ये जो है ये अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस है, इंटरनेशनल चिल्ड्रंस डे, जो कि 20 नवंबर को मनाया जाता है। इस दिन की जो नींव है ये उन्नीस सौ चौवन में रखी गई थी और ये दिन मनाया जाता है पूरे विश्व भर में जो बच्चे हैं उनके जो राइट्स हैं उनको दिया जाए, उनका कल्याण किया जाए, उनको उनका जो ओवरऑल डेवलपमेंट है उसको और भी ज़्यादा बढ़ाया जाए, उन्हें शिक्षा दिलाई जाए। तो इस कारण से इस दिन की शुरुआत की गई थी और 20 तारीख इसलिए चुना गया क्योंकि 1959 में, उन्नीस सौ उनसठ में ही जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है इन्होंने 20 नवंबर को जो बाल अधिकार है इनको घोषित किया था, इसलिए 20 नवंबर इसकी डेट रखी गई। फिर यहाँ पे 21 नवंबर को मनाया जाता है विश्व टेलीविज़न दिवस यानी वर्ल्ड टेलीविज़न डे, ठीक है, वर्ल्ड टीवी डे कब मनाया जाता है? 21 नवंबर को। इस साल इसके लिए एक विषय यानी थीम रखा गया है एक्सेसिबिलिटी। तो थीम भी याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में डायरेक्टली थीम ही पूछ लेता है। तो विश्व टेलीविज़न दिवस की थीम है एक्सेसिबिलिटी। अब ये दिन मनाया जाता है 21 नवंबर को। इस दिन को मनाने का एम क्या है, क्यों मनाया जाता है? तो जो टीवी है, टेलीविज़न है, तो आप सभी को पता है कि मनोरंजन, शिक्षा और सूचना के क्षेत्र में काफ़ी बड़ा माध्यम है और इसी चीज़ को लोगों को बताने के लिए, इसके टे, टेलीविज़न के महत्व को लोगों के बीच में उजागर करने के लिए इस दिन की शुरुआत की गई थी। अब ये जो दिन है इसकी शुरुआत की गई थी संयुक्त राष्ट्र के द्वारा, यूनाइटेड नेशंस के द्वारा 1996 में, और इसी साल संयुक्त राष्ट्र ने पहली विश्व टेलीविज़न फोरम का भी आयोजन किया था। अब यहाँ से एक चीज़ याद रखिएगा, टेलीविज़न के बारे में पढ़ रहे हैं तो यहाँ से स्टैटिक में भी पूछ सकता है या साइंस का क्वेश्चन बन सकता है कि टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था। तो टेलीविज़न का आविष्कार किया था जे एल बेयर्ड यानी कि जॉन लोगी बेयर्ड ने। कब किया था? 1924, ये भी याद रखिएगा। और जो जे एल बेयर्ड थे ये स्कॉटिश इंजीनियर थे। अब आते हैं भारत पे। तो भारत में जो टीवी का इतिहास है ये शुरू होता है उन्नीस सौ उनसठ से, 1959 से। इस साल भारत के पहले टेलीविज़न स्टेशन जिसका नाम था टेलीविज़न इंडिया, इसकी शुरुआत की गई थी 1959 ईयर याद रखिएगा। इसके बाद ये जो टेलीविज़न इंडिया है इसकी स्थापना की गई थी दिल्ली में, और इसके बाद 1965 में, 1965 में ये जो टेलीविज़न इंडिया स्टेशन था इसका नाम बदलकर दूरदर्शन कर दिया और प्रेजेंट टाइम में भी हम इसे दूरदर्शन के नाम से ही जानते हैं। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने पड़ेंगे, क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है।
फिर यहाँ पे 25 नवंबर पे आते हैं, यहाँ मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस, यानी कि international day for the elimination of violence against women. इसके लिए जो विषय है, थीम है, ये रखा गया है 2023 का, unite invest to prevent violence against women and girls. Theme याद रखिएगा, एक बार फिर से सुन लीजिए, unite invest to prevent violence against women and girls. अब जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है, इनकी पहल पे इस दिन की शुरुआत की गई थी 25 नवंबर को ये दिन मनाने की। ये दिन मनाया क्यों जाता है? तो विश्व भर में जो महिला है उनके साथ जो हिंसा हो रही है उसको रोकने के लिए, जो महिलाओं के विरुद्ध हिंसा होती है उसको रोकने के लिए इस दिन की शुरुआत की गई थी। और इस दिन कोशिश यही की जाती है कि ऐसे कार्यक्रम का आयोजन किया जाए जो कि महिलाओं के विरुद्ध जो हिंसा हो रही है उसको रोकने के जो भी प्रयास है, जो भी ज़रूरी कदम है, उनको वो कार्यक्रम चिन्हित करें। इसके बाद है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर। अब देखिए, एक वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे भी होता है, विश्व पर्यावरण दिवस वो अलग है, और ये है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस यानी कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन डे। 26 नवंबर को ये दिन मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत 26 नवंबर उन्नीस सौ बानवे में 1992 में की गई थी। इस दिन की शुरुआत क्यों की गई? इस दिन का भी शुरुआत इसीलिए किया गया कि जो पर्यावरण है हमारे जीवन के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है, इसके बारे में लोगों को बताया जाए और जो भी लोग हैं उनके बीच में जो पर्यावरण है इसके संरक्षण के लिए, उसके बचाव के लिए उन लोगों को प्रेरित किया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा वो काम करें पर्यावरण संरक्षण के लिए। इसके बाद यहाँ पे है अर्थ शॉट पुरस्कार 2023 के, ठीक है, अर्थ शॉट प्राइज़ 2023 के। अब देखिए, ये पुरस्कार अभी कुछ ही सालों पहले शुरू किए गए थे, 2 साल पहले, और ये जो पुरस्कार हैं ये भी नोबेल पुरस्कार के बराबर ही माने जाते हैं। इनकी शुरुआत की थी ब्रिटेन के प्रिंस विलियम्स ने, तो इन्होंने अर्थ शॉट पुरस्कार की शुरुआत की गई थी और इस साल ये जो पुरस्कार समारोह है ये सिंगापुर में हुआ है। इसी के लिए अभी प्रिंस विलियम सिंगापुर आए थे और ये पहली बार हुआ है कि ये जो अर्थ शॉट पुरस्कार का समारोह है ये एशिया में आयोजित किया गया था। तो 5 विजेताओं को ये अवार्ड दिए जाते हैं हर साल। इसमें चाहे वो कोई पर्सनल व्यक्ति भी हो सकता है या कोई संस्था भी हो सकती है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, व्यक्ति भी हो सकते हैं, संस्था भी हो सकती है। विजेताओं को यहाँ पे 10 करोड़ रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है। तो इस साल ये 5 विनर हैं, उनके नाम देखिए। सबसे पहले है एक्सियन एंडीना, एक्सियन एंडीना। फिर एक संस्था है जी आर एस टी, जिसका फुल फॉर्म है ग्रीन रिन्यूएबल सस्टेनेबल टेक्नोलॉजी। फिर यहाँ पे एक और संस्था है wild aid marine programme, wild aid marine programme. फिर एक और संस्था है एस फोर एस टेक्नोलॉजीज और फिर है भूमित्रा। अब यहाँ पे जो भूमित्रा है ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्यों? क्योंकि भारत की तरफ से भूमित्रा को ही चुना गया है इस पुरस्कार के लिए, तो ये नाम जरूर याद रखिएगा। 2023 का अर्थ शॉट पुरस्कार है ये। नेक्स्ट यहाँ पे हाल ही में भारत सरकार ने आईपीएस अधिकारी प्रवीण मधुकर पवार, ये हैं प्रवीण मधुकर पवार, इनको पाँच सालों के लिए केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई का संयुक्त निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, अब जो सीबीआई है यहाँ से स्टैटिक याद रखिएगा। देखिए इसका फुल फॉर्म होता है, सबसे पहले याद रखिएगा central bureau of investigation, central bureau of investigation. इसकी स्थापना हुई थी 1963, 1963 में। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। अब यहाँ पे पहले निदेशक थे प्रवीण सूद और अब यहाँ पे जो प्रवीण मधुकर पवार हैं इनको संयुक्त निदेशक के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। तो इन दोनों के आपको नाम याद रखने हैं, प्रवीण सूद भी और प्रवीण मधुकर पवार। फिर यहाँ पे सीबीडीटी यानी कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने हाल ही में इंफॉर्मेशन दी है कि भारत में एक अप्रैल से 9 नवंबर के बीच में जो भारत का सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह है इसमें 17.59% की वृद्धि हुई है और ये बढ़ के 12.37 लाख करोड़ रुपए हो गया है। तो सीबीडीटी ने ये डेटा दिया है, बस यहाँ पे आपको ये अमाउंट याद रखना है। फिर इसके बाद इन्फेंट्री कमांडो का सैंतीसवां सम्मेलन अभी हाल ही में आयोजित हुआ था। ये आयोजित कहाँ हुआ था? तो मध्य प्रदेश के मऊ में, मध्य प्रदेश के मऊ में इन्फेंट्री स्कूल है, वहाँ पे इस सम्मेलन का आयोजन किया गया था। और इस सम्मेलन की अध्यक्षता थल सेना अध्यक्ष जो भारत के हैं जनरल मनोज पांडे जी, इन्होंने इस सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। तो सैंतीसवां सम्मेलन था, मध्य प्रदेश के मऊ में हुआ था और अध्यक्ष थे जनरल मनोज पांडे। फिर यहाँ पे भारतीय कॉरपोरेट कार्य संस्थान, इनके साथ ही लीन कैंपस स्टार्टअप और इनके साथ भारतीय महिला उद्यमी अंतर्राष्ट्रीय चैम्बर इंडिया, इन तीनों ने मिल के गुरुग्राम के मानेसर में एक समझौता ज्ञापन यानी कि एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। ये जो समझौता ज्ञापन है इस पर हस्ताक्षर क्यों किए गए हैं, इसका एम क्या है? तो इसका मेन एम है भारत में जो महिला उद्यमी हैं इनको और भी ज़्यादा सशक्त बनाना। इसके अलावा जो विधिक कार्यबल है इसकी प्रभावी तरीके से स्थापना की जाए और प्रबंधन में इनके जो ज्ञान कौशल हैं और जो इनकी दक्षताएं हैं इनको बढ़ाया जाए ज़्यादा से ज़्यादा। तो महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के फोकस से ये एमओयू साइन किया गया है। फिर यहाँ पे केंद्रीय कौशल विकास मंत्रालय ने विमानन क्षेत्र में दीर्घ अवधि प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए Dassault aircraft services India private limited के साथ एक समझौता ज्ञापन यानी एमओयू साइन किया है।
और इसके तहत जो जो भी लोग हैं उनको एक दीर्घ अवधि प्रशिक्षण प्रदान की जाएगी विमानन क्षेत्र में। और ये जो प्रशिक्षण है ये कानपुर में भारतीय कौशल संस्थान है, यहाँ पे दिया जाएगा। फिर है यहाँ पे दक्षिणी नौसेना कमान मुख्यालय के तत्वावधान में अभी हाल ही में नौसेना के तोपखाना और मिसाइल युद्ध उत्कृष्टता केंद्र है जो, इसका नाम है यहाँ पे देखिए आईएनएस द्रोणाचार्य। ठीक है, तो ये नौसेना का तोपखाना और मिसाइल युद्ध उत्कृष्टता केंद्र है आईएनएस द्रोणाचार्य। यहाँ पे तोपखाना संगोष्ठी 2023 का आयोजन किया गया था। तोपखाना संगोष्ठी 2023, ये जो संगोष्ठी है याद रखिएगा हर तीन साल में आयोजित की जाती है। ठीक है, हर तीन साल में एक बार आयोजित होती है और ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कार्यक्रम है तोपखाना क्षेत्र का, क्योंकि यहाँ पे हर तीन साल में जब भी ये संगोष्ठी होती है तो एक तरह से ये मंच प्रदान करता है जहाँ पे तोपखाना क्षेत्र के विशेषज्ञ हैं वो आके जो भविष्य में प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी आने वाली है और जो भी वहाँ पे सेंसरों के परिचालन संबंधी संबंधित उपयोग से जुड़े मामले हैं उन पे अपना शोध पत्र वो प्रस्तुत कर सकते हैं ऐसे विशेषज्ञ। तो इनके लिए एक मंच प्रदान करती है ये संगोष्ठी। जो संगोष्ठी है इसका थीम याद रखिएगा, एक विषय रखा गया था, थीम थी emerging technologies in gunnery and missile warfare. फिर से सुन लीजिए, emerging technologies in gunnery and missile warfare. फिर यहाँ पे केंद्रीय विद्युत और नवीन व नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हैं श्री आर के सिंह जी। तो हाल ही में नई दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 आयोजन किया गया था, इसका आयोजन किया गया था। तो आर के सिंह जी ने भारत सरकार के विद्युत मंत्रालय की ओर से स्थापित विद्युत मंडप का यहाँ पे उद्घाटन किया है। ये जो मंडप है इसका उद्देश्य था घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय उद्योग के सामने जो विद्युत क्षेत्र की प्रमुख पहलू हैं उनको प्रदर्शित किया जाए। फिर यहाँ पे रक्षा मंत्री श्री जो राजनाथ सिंह जी हैं, यहाँ पे रामनाथ लिखा हुआ है, इसको राजनाथ, ठीक है, रक्षा मंत्री हैं श्री राजनाथ सिंह जी। इन्होंने नई दिल्ली में अमेरिका के जो रक्षा मंत्री हैं श्री लॉयड ऑस्टिन, इनके साथ एक द्विपक्षीय बैठक की है। और जो बैठक हुई थी भारत और अमेरिका के रक्षा मंत्री के बीच में, यहाँ पे दोनों ही मंत्रियों ने व्यापक रक्षा और रणनीतिक विषयों पर चर्चा की, किस तरह से दोनों देश आपस में मिलके जो महत्वपूर्ण क्षेत्र है उसमें संयुक्त रूप से अनुसंधान कर सकते हैं और अपनी अपनी टेक्नोलॉजीज़ को एक्सचेंज कर सकते हैं, कोऑपरेट करके, सहयोग करके ज़्यादा से ज़्यादा रक्षा के क्षेत्र में एक दूसरे का साथ देके और भी ज़्यादा दोनों देशों में डेवलपमेंट ला सकते हैं। तो इन चीज़ों पे डिस्कशन किया गया दोनों मंत्रियों के द्वारा।
फिर यहाँ पे बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। तो अमेरिका के प्रतिष्ठित मैगजीन है टाइम मैगजीन, इन्होंने अपने आगामी अंक के कवर पृष्ठ पे इन्हें जगह दी है। तो देखिए काफ़ी ज़्यादा जानी मानी मैगजीन है, इंपॉर्टेंट मैगजीन है टाइम मैगजीन। तो इससे भी एक, एक दो बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं कि कोई भी इम्पोर्टेंट हस्ती है, ठीक है, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हस्ती होती है उन्हें ही जगह मिलती है इस मैगजीन के कवर पेज पे। तो कई बार यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सपोज़ अभी प्रेजेंट में जो अंक प्रकाशित हुआ है उसके फ्रंट पेज में किसे जगह मिली है। तो अभी जो आगामी अंक है यहाँ पे कवर पृष्ठ पे शेख हसीना को जगह दी गई है, जो कि बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं। फिर यहाँ पे देखिए चीन की बी आर आई परियोजना थी। कौन सी परियोजना है? B R I, B R I परियोजना है। तो कुछ समय पहले इटली से बाहर हुआ था और अब इटली के बाद फिलीपींस ने भी अनाउंस कर दिया है कि फिलीपींस अब बी आर आई परियोजना से बाहर हो जाएगा। जो बी आर आई है ये है क्या, इसके बारे में देखते हैं। तो बी आर आई का फुल फॉर्म है belt and road initiative, belt and road initiative. इस परियोजना की शुरुआत की गई थी चाइना के द्वारा वर्ष 2013 में, और इसकी शुरुआत क्यों की गई थी? तो चाइना ने इसकी शुरुआत की थी जो एशिया क्षेत्र है इसको अफ्रीका और यूरोप के साथ जोड़ा जाए, चाहे वो भूमि से हो चाहे वो समुद्री नेटवर्क से हो। तो भूमि नेटवर्क और समुद्री नेटवर्क से एशिया को अफ्रीका और यूरोप से जोड़ा जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एशिया में जो क्षेत्रीय एकीकरण है उसमें सुधार हो सके, एशिया में वाणिज्य में वृद्धि हो और वहाँ का ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक विकास हो सके। तो इस कारण से ये परियोजना शुरू की गई थी चाइना के द्वारा और हाल ही में फिलीपींस ने घोषणा की है कि ये अब इस परियोजना से बाहर है। अब बी आर आई परियोजना तो हमने देख लिया। फिलीपींस की बात करते हैं तो फिलीपींस के राष्ट्रपति हैं बोंगबोंग मार्कोस, मुद्रा है फिलिपीनी पेसो और राजधानी है मनीला। ठीक है, तो ये स्टैटिक याद रखने फिलीपींस के। फिर यहाँ पे सुपरस्टार रजनीकांत हैं। तो रजनीकांत की अभी कुछ ही समय में आने वाली मूवी है जिसका नाम है थलाइवर, मूवी का नाम है थलाइवर। तो इसके लिए इन्होंने 280 करोड़ रुपए फीस लिए हैं, 280 करोड़ रुपए फीस लिए हैं और इसके कारण ये एशिया के सबसे ज़्यादा पारिश्रमिक लेने वाले अभिनेता बन गए हैं, सबसे ज़्यादा फीस लेने वाले अभिनेता बन गए हैं सुपरस्टार रजनीकांत। 280 करोड़ रुपए इन्होंने मांगे हैं आने वाली फिल्म थलाइवर के लिए। फिर यहाँ पे महान उपन्यासकार है भारत के मुंशी प्रेमचंद्र जी। तो इनका जो गांव है लमही, इनका गांव है लमही जो कि वाराणसी में है। तो इनका गांव है लमही, तो इसको संग्रहालय का रूप दिया जाएगा इनके गांव को, जहाँ पे मुंशी प्रेमचंद जी से रिलेटेड जो भी उनके जीवन रहा है उससे रिलेटेड वहाँ पे चीज़ें प्रदर्शित की जाएंगी। इसके लिए सरकार के द्वारा 10 करोड़ रुपए का जो अमाउंट है ये प्रस्ताव भेजा जा रहा है। तो इनका गांव याद रखिएगा लमही, और इसको एक संग्रहालय यानी म्यूजियम के रूप में डेवलप किया जाएगा।
फिर इंडोनेशिया के एक लावा की पहाड़ी के अंदर लगभग अंठानवे फीट गहरी एक संरचना मिली है, जिसको कहा जा रहा है कि ये दुनिया का सबसे पुराना पिरामिड है। ठीक है, दुनिया का सबसे पुराना पिरामिड आप ये जो पिक्चर में देख रहे हैं यही है। इसका नाम दिया गया है गुनुंग पडांग। ठीक है, गुनुंग पडांग। और इसकी खोज की गई थी 1890 में एक डच निवासी के द्वारा 1890 में, और इंडोनेशिया में पाई गई है ये जो पिरामिड है, और माना जा रहा है कि ये विश्व की सबसे पुरानी पिरामिड है। तो इस कारण से इसका आपको नाम याद रखना है गुनुंग पाडांग, और कहाँ पाई गई है इंडोनेशिया में, ये याद रखना है। फिर यहाँ पे संयुक्त अरब अमीरात से न्यूज़ है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यूएई, इन्होंने अनाउंस किया है कि भारत में आने वाले समय में 50 अरब डॉलर का निवेश करेंगे। तो यहाँ से अमाउंट याद रखना है। फिर यहाँ पे वरिष्ठ भारतीय राजनयिक हैं सुरेंद्र अधाना, ये हैं सुरेंद्र अधाना। इनको 2024 से 2026 की अवधि के लिए संयुक्त राष्ट्र के तहत स्थायी मिशन में प्रशासनिक बजट प्रश्नों पर सलाहकार समिति में सेवा देने के लिए फिर से चुना गया है। तो याद रखना है सुरेंद्र अधाना इनका नाम। फिर आगे मूव करते हैं खेल समाचार की ओर। तो हाल ही में यहाँ पे आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद, इन्होंने यहाँ पे रैंकिंग जारी की गई हैं खिलाड़ियों की और टीम्स की। तो यहाँ पे देखते हैं किसे किसे रैंकिंग में जगह मिली है। सबसे पहले वनडे रैंकिंग की बात करते हैं, ओडीआई, ओडीआई रैंकिंग की बात करते हैं। तो जो भारत के युवा बल्लेबाज हैं शुभमन गिल, ठीक है, शुभमन गिल लिखा हुआ है, मिसप्रिंट है यहाँ पे, इसको शुभमन, ठीक है, शुभमन गिल कर लीजिएगा। तो शुभमन गिल को यहाँ पे नंबर वन ओडीआई बैट्समैन के रूप में चुना गया है, ठीक है, ओडीआई में नंबर वन। इसके बाद जो सूर्य कुमार यादव हैं, सूर्य कुमार यादव, इनको टी ट्वेंटी में नंबर वन बल्लेबाज के रूप में चुना गया है, टी ट्वेंटी में नंबर वन बल्लेबाज। जो रविचंद्रन अश्विन हैं, ये टेस्ट क्रिकेट में नंबर वन बॉलर हैं, ठीक है, टेस्ट क्रिकेट में नंबर वन बॉलर। और जो रविंद्र जडेजा हैं, ये टेस्ट क्रिकेट में नंबर वन ऑलराउंडर, ठीक, तो याद रखिएगा शुभमन गिल ओडीआई में number one batsman, Surya Kumar Yadav T twenty में number one batsman, Ravichandran Ashwin test में नंबर वन बॉलर और रविंद्र जडेजा टेस्ट में नंबर वन ऑलराउंडर। इसके अलावा जो भारतीय टीम है, टीम इंडिया, इन्हें क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में, चाहे वो टी ट्वेंटी हो, चाहे वनडे हो और चाहे टेस्ट हो, तो तीनों ही प्रारूपों में भारतीय टीम पहले स्थान पे है, रैंकिंग में फर्स्ट नंबर पे है।
फिर यहाँ पे देखिए हाल ही में गोवा में आयोजित किए गए थे राष्ट्रीय खेल। तो यहाँ पे मध्य प्रदेश ने इतिहास रचा है और इस और पदक तालिका में मध्य प्रदेश चौथे स्थान पे रहा। मध्य प्रदेश ने चौथे स्थान स्थान पाने के लिए यहाँ पे सैंतीस स्वर्ण, छत्तीस रजत और उनतालीस कांस्य सहित 112 पदक जीते हैं। मध्य प्रदेश तो रहा चौथे नंबर पे, पहले पे कौन रहा ये भी याद रखिएगा। तो पदक तालिका में पहले नंबर पे था महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र पहले पे था। महाराष्ट्र ने टोटल 228 पदक जीते हैं, जिसमें 80 स्वर्ण थे, उनहत्तर रजत थे और उन्यासी कांस्य थे। तो ये याद रखिएगा, फर्स्ट पे महाराष्ट्र, चौथे पे मध्य प्रदेश। राष्ट्रीय खेल थे कहाँ आयोजित किए गए थे? गोवा में। और एमपी से एक और न्यूज़ याद रखिएगा कि जो यहाँ की महिला हॉकी टीम है इन्होंने यहाँ पे गोल्ड मेडल जीता, ठीक है, राष्ट्रीय खेलों में महिला हॉकी टीम ने गोल्ड मेडल जीता और ये हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि मध्य प्रदेश की महिला हॉकी टीम ने यहाँ पे गोल्ड मेडल जीता है। तो अगर आप एमपी लेवल पर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से क्वेश्चन आने का चांस है। फिर यहाँ पे शतरंज की बात करते हैं तो भारत के युवा शतरंज खिलाड़ी हैं विदित गुजराती। विदित गुजराती इन्होंने फीडे ग्रैंड स्विस शतरंज खिताब अपने नाम किया है। इन्होंने प्रतियोगिता में सर्बिया के अलेक्जेंडर प्रेडके को हराया है और प्रथम स्थान हासिल किया है। इसी तरह से महिला वर्ग में बात करें तो महिला वर्ग का जो खिताब है ये आर वैशाली ने जीता है। इन्होंने प्रतियोगिता के फाइनल में मंगोलिया की बाक्तुयागिन मांगतोगुल को हराया है, ठीक है, बाक्तुयागिन मांगोतुल, और ये है मंगोलिया की। तो पुरुषों में जीते हैं विदित गुजराती और महिलाओं में जीती हैं आर वैशाली। फिर यहाँ पे भारतीय टीम के पूर्व सलामी बल्लेबाज हैं वीरेंद्र सहवाग। वीरेंद्र सहवाग इनको आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। और सहवाग के अलावा यहाँ पे भारतीय महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान हैं डायना एडुलजी और श्रीलंका के पूर्व ऑलराउंडर हैं अरविंद डिसिल्वा, इनको भी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। तो तीनों के नाम तो आपको याद रखने ही हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नाम है ये है डायना एडुलजी का। डायना एडुलजी क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि भारत की तरफ से हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली ये पहली महिला क्रिकेटर है, ठीक है, पहली वुमेन क्रिकेटर है हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली, इसलिए इनका नाम याद रखना आपको। फिर यहाँ पे देखिए टेनिस का एक टीम इवेंट होता है जो कि प्रतियोगिता है जिसका नाम है बिली जीन किंग कप। तो सबसे पहले याद रखिएगा ये टेनिस की प्रतियोगिता है, टीम इवेंट है बिली जीन किंग कप। तो इस वर्ष की ये प्रतियोगिता कनाडा की महिला टेनिस टीम ने जीती है, कनाडा की महिला टेनिस टीम ने जीती है। इन्होंने पहली बार इस प्रतियोगिता को जीता है और टूर्नामेंट के फाइनल में इन्होंने इटली को दो शून्य से हराया है।
फिर यहाँ पे नीदरलैंड के जेफरी हुगलैंड है, जेफरी हुगलैंड, इन्होंने पुरुषों की एक किलोमीटर टाइम ट्रायल ट्रैक में एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। मैक्सिको में ये टाइम ट्रायल ट्रैक आयोजित हुआ था, जहाँ पे इन्होंने एक किलोमीटर की दूरी, यानी जो रेस थी एक किलोमीटर की थी, जिसको इन्होंने पचपन दशमलव चार तीन तीन सेकंड में पूरा किया और ये नया विश्व रिकॉर्ड है। इसके बाद है इंग्लैंड के महिला फुटबॉल टीम की खिलाड़ी मैरी ईयप्स। तो इन्हें वर्ष 2023 की Sunday Times sports women of the year के रूप में चुना गया है। तो मैरी ईयप्स याद रखिएगा किस खेल से रिलेटेड है? फुटबॉल से रिलेटेड है। किस देश के लिए खेलती हैं? इंग्लैंड के लिए। और किस चीज़ के लिए चुना गया है? 2023 की Sunday Times sports women of the year के रूप में इन्हें चुना गया है। इसके बाद यहाँ पे भारत में घरेलू टी ट्वेंटी क्रिकेट की सबसे बड़ी प्रतियोगिता है जो कि है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। तो क्वेश्चन ऐसे भी आ चुका है कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है किस खेल से संबंधित प्रतियोगिता है? तो ये क्रिकेट की है, टी ट्वेंटी, टी ट्वेंटी प्रारूप की सबसे बड़ी प्रतियोगिता है। तो इस वर्ष ये जो प्रतियोगिता है पंजाब की टीम ने जीता है। टूर्नामेंट के फाइनल में पंजाब ने बड़ौदा को 20 रन से हराया और 2023 का सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीत लिया पंजाब ने। फिर यहाँ पे आईसीसी से एक और न्यूज़ है। तो आईसीसी ने जो श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड है इसकी सदस्यता निलंबित कर दी है, यानी श्रीलंका की जो टीम है ये कोई भी आईसीसी इवेंट्स में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। और यहाँ पे जो आईसीसी है ये चर्चा में रहा है, तो इससे कुछ रिलेटेड फैक्ट भी याद रखिएगा। जो आई तो जो आईसीसी है इसका फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसका मुख्यालय है दुबई में। इसकी स्थापना की गई थी 1909 में और प्रेजेंट में यहाँ पे अध्यक्ष है आईसीसी के ग्रेग बार्कले। फिर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम की कप्तान है मैग लेनिंग। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। मैग लेनिंग किस खेल से संबंधित हैं? क्रिकेट से। किस देश के लिए खेलती थी? ऑस्ट्रेलिया के लिए। हाल ही में इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। अब मूव करते हैं कुछ MCQ की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पे है खेल के रिलेटेड क्वेश्चन, इन्हें देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में भारत के लिए सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी कौन है? तो यह है सुनील छेत्री। फिर किस शहर में वर्ष 2024 में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा? तो ये होंगे पेरिस में। फिर ICC one day cricket world cup पहली बार किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो आयोजित हुआ था 1975 में। फिर इस वर्ष मियामी ओपन में महिला एकल वर्ग की चैंपियन कौन बनी है? तो चैंपियन बनी है पेत्रा क्वितोवा। फिर है लियोनेल मेसी वर्तमान में किस क्लब के लिए प्रोफेशनल फुटबॉल खेलते हैं? तो फुटबॉल खेलते हैं इंटर मियामी के लिए।
फिर भारत में एशियन गेम्स 2023 में कुल कितने पदक जीते थे? तो भारत ने एशियन गेम्स 2023 में कुल 107 पदक जीते हैं। फिर 2020 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक कैलेंडर वर्ष में 1000 रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज कौन हैं? तो यह हैं सूर्य कुमार यादव। फिर है भाला फेंक खिलाड़ी एंडरसन पीटर्स, ये किस देश का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो याद रखिएगा एंडरसन पीटर्स सबसे पहले तो भाला फेंक के खिलाड़ी हैं। बात आती है किस देश के लिए खेलते हैं, तो ये खेलते हैं ग्रेनेडा के लिए। फिर है मिल्खा सिंह ने किस वर्ष कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक जीता था? तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था 1958 में, उन्नीस सौ अंठावन में। फिर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता था अमन सहरावत ने। फिर है ओजस देव ताले, ये किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो ये प्रतिनिधित्व करते हैं तीरंदाजी में। फिर एशियन गेम्स 2023 में किस खिलाड़ी ने बैडमिंटन में पुरुष एकल वर्ग का स्वर्ण पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीते हैं ली शिफेंग। फिर किस पुरुष खिलाड़ी ने टेनिस में सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम एकल खिताब जीते हैं? तो सबसे ज़्यादा एकल खिताब जीते हैं नोवाक जोकोविच ने। फिर किस क्लब ने सबसे ज़्यादा बार ला लीगा खिताब जीता है? तो ये क्लब है रियल मैड्रिड। फिर अनु रानी ने एशियाई गेम्स 2023 में किस खेल में स्वर्ण पदक जीता है? तो इन्होंने भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है। फिर खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी कौन है? तो पहले खिलाड़ी हैं विश्वनाथन आनंद। फिर विश्व चैंपियन तैराक काइली मैक्यून, ये किस देश की दिग्गज खिलाड़ी हैं? तो ये हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी। फिर है वर्ष 2007 में किस देश ने आईसीसी 2020 वर्ल्ड कप जीता था? 2007 में जीता था भारत। फिर इस वर्ष किस टीम ने वुमेन एनबीए बास्केटबॉल टूर्नामेंट जीता है? तो ये टीम है लास वेगास एसेस। फिर वर्ष 2018 में किस देश ने एफआईएच हॉकी वर्ल्ड कप जीता था? 2018 में जीता था बेल्जियम। फिर है एशियन गेम्स 2023 में किस देश ने पुरुष हॉकी वर्ग का स्वर्ण पदक जीता है? तो ये हॉकी का जो स्वर्ण पदक है ये जीता था भारत ने। फिर है किस देश में इस बार वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप आयोजित की गई? तो ये प्रतियोगिता आयोजित की गई थी हंगरी में। फिर इस वर्ष किस खिलाड़ी ने स्टॉकहोम ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीता है? टूर्नामेंट जीते हैं गेल मोनफिल्स। फिर इस वर्ष किस राज्य में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था? तो ये हुए थे गोवा में आयोजित। फिर इस वर्ष किस देश में जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन किया जाएगा? तो ये वर्ल्ड कप होगा मलेशिया में।
फिर यहाँ पे राष्ट्रीय महिला आयोग, इसके क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन कब किया गया था? इसका गठन हुआ था इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे। फिर राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष, सदस्यों एवं कर्मचारियों के वेतन भत्ते, पेंशन आदि जो होते हैं किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं? तो ये दिए जाते हैं केंद्र सरकार के द्वारा। फिर मध्य प्रदेश महिला आयोग का गठन कब हुआ था? तो इसका गठन हुआ था तेईस मार्च उन्नीस सौ अंठानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो राष्ट्रीय महिला आयोग है ये अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसको भेजता है? तो अपना वार्षिक प्रतिवेदन भेजता है केंद्र सरकार को। फिर है मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग के में जो अध्यक्ष हैं इनके सहित कुल कितने सदस्य होते हैं? तो टोटल अध्यक्ष के सहित यहाँ पे सात सदस्य होते हैं। फिर है मध्य प्रदेश महिला आयोग के अध्यक्ष एवं अन्य सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो इनकी नियुक्ति करती है राज्य सरकार। फिर है मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग का मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय है भोपाल में। फिर बताना मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग का गठन जो हुआ था ये किसके माध्यम से संपन्न हुआ था? तो ये हुआ था मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के द्वारा। फिर बताना है कि जो मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे है इसको राष्ट्रपति की स्वीकृति कब मिली थी? तो इसको स्वीकृति मिली थी दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में। इसको स्वीकृति मिली थी दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में। फिर है राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन किस रीति के तहत किया गया था? इसका गठन हुआ था राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के द्वारा। फिर है महिला आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को उनका कार्यकाल पूर्ण होने के पूर्व इनमें से किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो इन्हें हटाया जा सकता है केंद्र सरकार के द्वारा। फिर राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? इनका कार्यकाल होता है तीन वर्ष का। फिर राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? इनकी नियुक्ति करती है केंद्र सरकार। फिर है राष्ट्रीय महिला आयोग की कौन सी अध्यक्ष लगातार दो कार्यकाल तक अपने पद पर बनी रही? ये थी गिरिजा व्यास। फिर है राष्ट्रीय महिला आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो इनका भी कार्यकाल होता है तीन वर्षों का। फिर है राष्ट्रीय महिला आयोग के वित्त का प्रबंध निम्न में से किसकी रीति से होगा? तो इनका प्रबंध होगा केंद्र सरकार के अनुदान से। फिर है राष्ट्रीय महिला आयोग की संरचना में कौन-कौन शामिल होते हैं? तो इसमें एक अध्यक्ष, एक सचिव और पांच सदस्य, टोटल सात सदस्य होते हैं। फिर है महिलाओं से संबंधित अनुसंधान को कौन सी राष्ट्रीय महिला आयोग की शाखा प्रोत्साहन देती है? तो ये शाखा है लोक संबंध शाखा। फिर राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 की किस धारा के तहत राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की गई थी? तो ये थी धारा तीन। इसके बाद राष्ट्रीय महिला आयोग का मुख्यालय कहाँ, हेडक्वार्टर? तो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में।
फिर यहाँ पे हिंदी साहित्य के कुछ क्वेश्चन हैं, इन्हें भी देख लेते हैं। सबसे पहले देव और बिहारी नामक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है कृष्ण बिहारी मिश्र। फिर है समालोचना दर्श के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं बाबू जगन्नाथ दास रत्नाकर। फिर है साहित्यालोचन कृति के रचयिता कौन है? इसके रचयिता हैं बाबू श्याम सुंदर दास। फिर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस प्रकार के आलोचक हैं? तो ये रसवादी आलोचक हैं। नेक्स्ट है छायावाद नामक ग्रंथ किसने लिखा है? तो ये लिखा है डॉक्टर नामवर सिंह ने। फिर है हिंदी का पहला आत्मकथा लेखक कौन है? तो ये है बनारसी दास जैन। फिर है क्षण बोले कान मुस्काए, इसके रचनाकार कौन है? इसके रचनाकार हैं कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। नेक्स्ट है तूफानों के बीच, ये किस विधा की रचना है? तो ये रिपोर्ताज की विधि की एक रचना है। फिर है प्रेमचंद्र जी की जीवनी किस नाम से लिखी गई? तो प्रेमचंद्र जी की जीवनी लिखी गई है कलम का सिपाही नाम से। फिर है क्या भूलूं क्या याद करूं, यह किस विधा की रचना है? तो ये एक आत्मकथा है। नेक्स्ट है रिपोर्ताज जो शब्द है ये किस भाषा का है? तो ये फ्रांसीसी भाषा का शब्द है। फिर है हिंदी की पहली आत्मकथात्मक कृति का नाम क्या है? तो यह है अर्धकथा। फिर है विष्णु प्रभाकर द्वारा लिखित आवारा मसीहा नामक जीवनी जो है इसमें किसके जीवन को प्रस्तुत किया गया है? तो इसमें शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के जीवन को प्रस्तुत किया गया है। फिर है चंद्रकांता, इस उपन्यास के लेखक कौन है? तो यह है देवकी नंदन खत्री। फिर है रेखाचित्र विद्या के जनक कौन माने जाते हैं? तो यह है पद्म सिंह शर्मा। फिर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने ग्रंथ त्रिवेणी में किन तीन महाकवियों की समीक्षा प्रस्तुत की है? तो यह है सूर, तुलसी और जायसी। फिर है हिंदी आलोचना के प्रथम आधार स्तंभ कौन है? तो यह है महावीर प्रसाद द्विवेदी। नेक्स्ट है हजारी प्रसाद द्विवेदी कृत पुनर्नवा नामक उपन्यास है, इसके नायक कौन है? इसमें नायक था आर्यक। फिर एक निबंध संग्रह है चाबुक, आपको बताना है किसका निबंध संग्रह है? तो यह है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का। फिर है प्रथम स्वतंत्र निबंध के रूप में किसे हिंदी का पहला मौलिक निबंध माना जाता है? तो यह है राजा भोज का सपना। फिर है हिंदी के अनेक विद्वानों में से किसे हिंदी का पहला एकांकी माना गया है? तो ये है एक घूंट। फिर है कौन सा नाटक मोहन राकेश ने लिखा है? तो यह लहरों का राजहंस। फिर है हिंदी रंगमंच के जन्मदाता कौन है? यह है भारतेंदु हरिश्चंद्र। फिर है प्रसिद्ध नाट्य शास्त्र कृति के लेखक कौन है? तो ये है भरत मुनि। फिर है समांतर कहानी नामक एक कहानी है, इस कहानी आंदोलन के प्रवर्तक कौन है? तो यह है कमलेश्वर।
फिर यहाँ पे कुछ स्मृति शेष देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे गीता प्रेस के ट्रस्टी थे बैजनाथ अग्रवाल। बैजनाथ अग्रवाल हाल ही में नब्बे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है, गीता प्रेस के ट्रस्टी थे। इसके अलावा एक काफ़ी फेमस हॉलीवुड सीरियल है फ्रेंड्स, ठीक है, इसमें चैंडलर बिंग के जो जिन्होंने रोल किया था मैथ्यू पेरी, इनका हाल ही में चौवन वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो बैजनाथ अग्रवाल याद रखिएगा, गीता प्रेस के ट्रस्टी थे और मैथ्यू पेरी किस क्षेत्र से संबंधित थे, ये कलाकार थे। तो आज के अंक में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि जैसे ही अगला अंक आए उसकी वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इस अंक की जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, ठीक है। टेलीग्राम से आप डाउन डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ। टेलीग्राम पर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिलेगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर मैगजीन है उनकी पीडीएफ वहाँ मिल जाएगी। Daily current affair, vocab, GK, job alerts, notification सब कुछ है टेलीग्राम पे, तो वहाँ जरूर ज्वाइन करिएगा। और चैनल पे प्रतियोगिता दर्पण यानी पीडी की भी एनालिसिस अवेलेबल है। दिसंबर का सीरीज़ है, उसका एक पार्ट आ चुका है, प्लेलिस्ट में चेक करिएगा, वो भी आपको मिल जाएगा, तो उसे भी ज़रूर चेक करिएगा। बाकी मिलेंगे अगले अंक के प्रकाशन और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and thank you guys.